नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास nokia 2.4 है या फिर 2.3 है तो यहाँ पे आप अलार्म की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो अलार्म सेट करने के लिए आप यहाँ पे स्क्रॉल करके चले जाएंगे यहाँ पे क्लॉक पे, क्लॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ब्लू कलर का। और क्लॉक पे जाने के बाद यहाँ पे क्लॉक वाला ऑप्शन खुल जाएगा, लेकिन हमें अलार्म पे क्लिक करना है। अलार्म पे क्लिक करने के बाद इस टाइप से अलार्म ओपन हो जाता है। अब यहाँ पे दो अलार्म आपको ऑलरेडी देखने को मिल जाते हैं, जैसे मंडे टू फ्राइडे वाला साढ़े आठ बजे का और सैटरडे संडे वाला नौ बजे का। तो यहाँ पे आप डायरेक्टली इसे भी ऑन कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आप नया करना चाहते हैं तो प्लस पे चले जाएंगे। प्लस पे जाने के बाद यहाँ पे ये वाली क्लॉक समझ में नहीं आती है, तो ये जो ये वाला कीबोर्ड दिया गया है इस पर क्लिक करेंगे तो क्लॉक चेंज हो जाएगी। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्लॉक चेंज हो जाएगी, देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं टाइम डाल देती हूँ आठ बजे का, ऐसे ज़ीरो ज़ीरो, और यहाँ पे आप इस पर क्लिक करेंगे ए एम और पी एम दिख जाता है, तो मैं ए एम कर दूँगी मॉर्निंग का और यहाँ ओके कर दूँगी। इतना करने के बाद यहाँ पे ये इस टाइप से ओपन हो जाता है, तो रिपीट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे हर दिन का रिपीट चाहिए तो यहाँ पे ये पर्पल कलर का रहेगा, लेकिन जिस दिन आपको अलार्म सेट नहीं करना है उस दिन आप इसको अनचेक कर देंगे तो ये आपका ग्रे कलर का हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं हर दिन का कर दूँगी। और यहाँ पे आपका अलार्म का ringtone आ जाता है, ringtone आप यहाँ पे चेंज कर लेंगे, मैंने वीडियो में बता रखा है, वहाँ से जाके या फिर यहीं से भी आप क्लिक करके चेंज कर सकते हैं। वाइब्रेश, वाइब्रेशन यहाँ पे चाहिए तो इसको चेक मार्क करे करके रखेंगे, अगर नहीं चाहिए तो इसको अनचेक कर देंगे। लेबल की बारी आ जाती है तो लेबल पे आप वो चीज़ लिखेंगे जिससे आपको रिमाइंड हो जाए ताकि ये अलार्म किस लिए बजाए। तो मैंने दवाई लिख दिया है ताकि एक बार पढ़ने पे याद आ जाए कि मुझे ये दवाई खानी है। कुछ भी आप यहाँ पे लिख देंगे और ओके कर देंगे तो ये आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ आ जाता है, एक तरह का रिमाइंडर होता है। और यहाँ से गूगल रूटीन भी आप लगा सकते हैं और डिलीट करना है तो डिलीट कर सकते हैं अलार्म यहाँ से, और एरो पे क्लिक करके इसको ऑफ मतलब ऐसे कर देंगे और यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं अलार्म को। तो यहाँ पे अलार्म की सेटिंग हो चुकी है, तो इस टाइप से आप सेट कर लीजिएगा। और यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे सेटिंग पे जाके snooze की सेटिंग देखने को मिल जाती है अलार्म में, जैसे कि साइलेंस आफ्टर कितने मिनट के बाद साइलेंट होना चाहिए अलार्म बजता है तो पाँच मिनट या फिर एक मिनट आप लगा सकते हैं। और यहाँ पे snooze की लेंथ कितनी होनी चाहिए, कितनी देर तक बजना चाहिए, ये यहाँ पे मैंने दो मिनट कर दिया है। और इसके बाद यहाँ पे आप अलार्म का वॉल्यूम कितना रखना चाहते हैं वो रख लेंगे, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे पैक कर देंगे। तो इस टाइप से सेटिंग कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।